अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हो गए। तो आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह हम लोग बात करेंगे अबाउट के जब KMUCAT टेस्ट का रिज़ल्ट आ जाएगा तो उसके बाद स्टूडेंट्स ने आ, क्या करना होता है या प्रोसेस क्या होता है या प्रोसीजर क्या होता है अप्लाई करने के लिए। तो यार उसके लिए यही होता है कि KMU की वेबसाइट पर ऑनलाइन फॉर्म आते हैं, आप लोगों ने वो फॉर्म्स जो है वो सबमिट करने होते हैं। अब उस फॉर्म में होता क्या है ये चीज़ देख लेते हैं, ठीक है। अब फॉर्म्स आते हैं, आप लोगों ने फॉर्म जो है वो सबमिट करने होते हैं। उस फॉर्म में जो है वो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आप लोगों ने अपना जनरल जो आप लोगों का इन्फॉर्मेशन है वो देनी होती है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन जिसको हम लोग कहते हैं, लाइक आपका नेम, आपका फादर नेम, आपका सी एन आई सी, आपके फादर का C N I C, phone number, like इस तरह की जनरल इन्फॉर्मेशन होती है। दूसरा आप लोगों के पास आपका जो पोर्शन होता है वो एकेडमिक्स का होता है, जिसमें आप लोगों से वो आप लोगों के मैट्रिक एफ एस सी के मार्क्स पूछते हैं और ये वो this and that जो भी है। अगर किसी स्टूडेंट ने डिप्लोमा किया हुआ है तो उसका वो पूछते हैं। तीसरा जो उसमें सेक्शन होता है वो आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स का होता है, ठीक है। आप लोगों ने डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो है वो देने होते हैं। आप डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से रिक्वायर्ड है ये चीज़ भी अपने पास आप लोग नोट कर लें। अगर आप लोगों के पास इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट मिसिंग है तो आप लोग कोशिश करें कि वो अभी से बना लें। पहली बात तो ये कि आप लोगों के पास मैट्रिक एफ एस सी की D M C plus certificate होना चाहिए। अब मोस्टली स्टूडेंट्स यहाँ पर ये भी बोलेंगे कि आ, हमारे पास जो है वो एफ एस सी का रिज़ल्ट अभी तक नहीं आया तो हमारे पास एफ एस सी की डी एम सी नहीं है। तो यार इस इस बारे में मैं डिटेल में बात कर कर चुका हूँ प्रीवियस वीडियो में। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी तो पहले कोशिश करें, ठीक है, पहले वो वीडियो देख कर आ जाएँ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, ठीक है। तो आप लोग पहले कोशिश करें कि उस वीडियो को देखें, क्योंकि उसमें मैंने रिज़ल्ट के बारे में डिटेल में बात की है, ठीक है, कि KMUCAT का रिज़ल्ट हो गया या एफ एस सी का रिज़ल्ट हो गया, मैंने उस वीडियो में डिटेल में बात की है। तो अच्छा, अगर वो आ जाता है तो आप लोगों ने वो डी एम सीज़ वगैरह जो है वो अपलोड करनी होती है, ठीक है, इन दी फॉर्म ऑफ उनकी स्कैन्ड कॉपीज़, ठीक है। उसके बाद फर्दर जो है वो आप लोगों ने फील्ड सेलेक्ट करनी होती है, लाइक कि आप लोगों ने कौन से कैंपस में अप्लाई करना है, कौन सी फील्ड में अप्लाई करना है, ठीक है। फिर हर एक फील्ड के सेपरेटली आप लोगों ने जो है वो लाइक पेमेंट करनी होती है ना। तो वो जब ये प्रोसेस स्टार्ट होगा तो ये तभी पता चलेगा कि एक फील्ड को सिलेक्ट करने के लिए लाइक वो कितने पैसे ले रहे हैं। जब <clears throat> लास्ट ईयर की बात करूँ तो उन्होंने कहा था कि आप लोग सेवन फिफ्टी रुपीज़ में एक फ़ील्ड में अप्लाई कर सकते हो, या फिफ्टीन हंड्रेड में आप दो फील्ड में अप्लाई कर सकते हो, और थ्री थाउजेंड में आप लोग कोई सी भी चार फील्ड जो है वो सिलेक्ट कर सकते हो। अच्छा, ये प्रोसेस हो गया। उसके बाद जो है वो जब आप लोग ये चीज़ वो कर लेते हो, अच्छा अब स्टूडेंट्स का यहाँ पर ये भी क्वेश्चन होगा कि लाइक वो कौन सी फील्ड में अप्लाई करें या कौन से कैंपस में अप्लाई करें। अब इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा और उसमें मैं बताऊंगा कि अगर किसी स्टूडेंट का फॉर एग्जांपल 80 प्लस एग्रीगेट है तो वो कौन सी फील्ड में अप्लाई करे, अगर किसी स्टूडेंट का जो है वो 70 प्लस एग्रीगेट है तो वो कौन सी फील्ड में अप्लाई करे, और अगर किसी स्टूडेंट का जो है वो 80 प्लस एग्रीगेट है तो वो कौन सी फील्ड में अप्लाई करे, और इसी तरह अगर किसी स्टूडेंट का जो है वो 60 से कम एग्रीगेट है फिफ्टीज़ की लाइन में तो वो कहाँ पर अप्लाई करे, ठीक है। ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह हम लोग एक न्यू वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे इन फुल डिटेल। अच्छा, उसके बाद जो है वो <clears throat> जब आप लोग ये आ, सारा कुछ फॉर्म्स वगैरह फिल कर ले तो फिर आपने जो है वो बैंक में फ़ीस सबमिट करनी होती है। वो मैं आपको बता चुका हूँ कि लास्ट ईयर जो है वो पर डिसिप्लिन सेवन फिफ्टी रुपीज़ KMU ने चार्ज किए थे इस मरतबा का नहीं पता। ये फॉर्म्स आएँगे तो तभी कोई बता सकेगा कि इस मरतबा KMU लाइक कितने जो है वो चार्जेस ले रहा है। जब 2020 की बात करूँ तो उस वक्त इन्होंने कहा था कि आप लोग 3000 में सिर्फ तीन फील्ड्स में जो है वो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, 2020 में। लेकिन 2021 में उन्होंने कहा था कि आप लोग 3000 में चार फील्ड्स में अप्लाई कर सकते हो। अब 2022 में क्या होगा, ये जब फॉर्म्स आएंगे तो तभी पता चलेगा। फर्दर <clears throat> जब आप लोगों ने फॉर्म भी फिल कर लिया तो आप लोगों ने फ़ीस सबमिट करनी होती है, उसके बाद उसको वापस आकर अपलोड करना होता है, जिस तरह आप लोगों ने पहले टेस्ट की रजिस्ट्रेशन के लिए की थी कि उस फ़ीस स्लिप को दोबारा वेबसाइट पर अपलोड करना होता है। ये सारा प्रोसेस इंशाल्लाह हम लोग in the form of video आप लोगों को भी जो है वो एक्सप्लेन करेंगे। जब फॉर्म्स आ जाएंगे तो इंशाल्लाह वो भी जो है वो आप लोगों को फॉर्म फिल करके बता देंगे, ठीक है। आप लोगों ने इस चीज़ की टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी। इंशाल्लाह हम लोग आपको बिल्कुल आखिर तक गाइड करेंगे, उस वक्त तक गाइड करेंगे जब तक आप लोग अपना पहला कदम नहीं रख लेते KMU में। अच्छा, फॉर्म्स आप लोगों ने जो है वो सबमिट कर लिए, वो काम ख़त्म हो गया। अब उसके बाद जो है वो KMUCAT, KMU क्या करता है कि तकरीबन एक हफ़्ते तक जो है वो एक हफ़्ते के बाद जो है वो वो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट डिस्प्ले करता है। अब जब प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आ जाती है तो उसका काम क्या होता है बेसिकली, जब प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आप लोगों के पास आती है तो उसमें जस्ट आप लोगों ने अपने नेम्स, अपने फादर नेम्स, ये CNIC वगैरह ये चीज़ करेक्ट करनी होती है। अगर किसी की मिस्टेक है तो वो कंप्लेन कर सकता है और उसको करेक्ट करवा सकता है, ठीक है। ये आप लोगों ने लाजमी करना होता है क्योंकि फिर बाद में मसला बन जाता है नेम्स वगैरह में। और फर्दर <clears throat> जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो आप लोगों के मार्क्स होते हैं। आप लोगों ने अपने मैट्रिक के मार्क्स वहाँ पर देखने होते हैं कि या ठीक लगे हुए हैं या गलत लगे हुए हैं। FSc के टेस्ट के ओवरऑल एग्रीगेट भी आप लोगों ने कैलकुलेट करके देखने की क्या KMU ने एग्रीगेट सही तरह जो है वो कैलकुलेट करके वहाँ पर लगाया हुआ है या आपके मार्क्स कम लगे हुए हैं या ज़्यादा लगे हुए हैं, जो भी, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों ने प्रोविजनल मेरिट लिस्ट में देखनी होती है। उसके बाद KMU जो है वो <clears throat> एक दो दिन बाद या तीन चार दिन बाद, ये डिपेंड करता है उन पर ही, फिर वो एक फ़ाइनल मेरिट लिस्ट जो है वो शेयर करता है। ये मेरिट लिस्ट बिल्कुल फाइनलाइज्ड होती है, लाइक इसके बाद फिर उस मेरिट लिस्ट में किसी भी किस्म के चेंजेस नहीं कर सकते हम लोग। अब उसके बाद फिर क्या होता है कि <clears throat> अब मेरिट लिस्ट फाइनलाइज्ड होकर आ गई है। अब नेक्स्ट प्रोसेस ये होता है कि अब फॉर एग्जांपल किसी स्टूडेंट ने जो है वो DPT के लिए अप्लाई किया है, तो अब DPT की पेशावर कैंपस के लिए 80 सीट्स हैं, स्वात के लिए 40 सीट्स हैं, इस तरह <clears throat> मर्दान के लिए वो मुझे नहीं पता, वो मैं देख के आपको बता दूंगा। तो वो जितनी सीट्स अवेलेबल होती हैं वो टॉप के उतने स्टूडेंट्स को जो है वो जिन्होंने DPT में अप्लाई किया होता है उनको बुला लेता है, ठीक है। फिर स्टूडेंट्स क्या करते हैं, अपनी फील्ड सेलेक्ट करते हैं कि उन्होंने DPT में ही जाना है और DPT में अगर जाना है तो कौन से कैंपस में जाना है, इन this and that में वो लाइक ये चीज़ सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक हो गया। जब ये चीज़ सेलेक्ट हो जाती है तो ये आप लोगों का बेसिकली इंटरव्यू होता है, ठीक है। लाइक जब फाइनल मेरिट लिस्ट लगती है तो उसके बाद इंटरव्यू होता है। इंटरव्यू में आप लोग जाते हो तो ये चीज़ सेलेक्ट करते हो कि आप लोगों ने आ, कौन सा डिसिप्लिन सेलेक्ट करना है और कौन सा कैंपस सेलेक्ट करना है, ठीक है। इंटरव्यूज़ में ऐसा और बाकी आपसे कुछ नहीं पूछा जाता, जस्ट आप लोगों के डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई किए जाते हैं, आप लोगों ने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने होते हैं। ये वही डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो कि मैंने आपको पहले भी बताए हैं, लाइक आपका मैट्रिक और एफएससी की डीएमसी और सर्टिफिकेट्स, आपका डी डोमिसाइल, आपका सी एन आई सी, आपके फादर का सी एन आई सी, इस तरह से वो जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो मैं इंशाल्लाह आपको साथ साथ बता दूंगा। ये चीज़ें लेकर जानी होती हैं, फिर वहाँ पर जो है वो आप लोगों ने सीट कंफर्म करनी होती है। फिर वो वहाँ पर जा आप लोगों को एक फ़ी स्लिप देते हैं जिसमें आप लोगों की फ़र्स्ट सेमेस्टर की फ़ी मेंशन होती है। वो आप लोगों ने क्या करना होता है कि फ़ी बैंक में सबमिट करके, ठीक है, और उसकी फ़ोटो कॉपी या हार्ड फॉर्म में, ठीक है। अगर आप लोग KMU के नज़दीक हो तो आप लोग जो है वो हार्ड फॉर्म में सबमिट करोगे। अगर कोई स्टूडेंट फॉर एग्जांपल एबटाबाद से है या किसी दूर दराज इलाके से है या फॉर एग्जांपल बन्नू से है या कोई भी दूर दराज इलाका है, यानी कि वो KMU नहीं आ सकता सिर्फ आ, वो स्लिप देने के लिए, तो वो क्या करेगा कि वो KMU वाले आपको अपना एक व्हाट्सएप नंबर भी देते हैं। आप लोगों ने जस्ट फीस फ़ीस सबमिट करके उस पिक्चर की सॉरी उस फ़ीस स्लिप की पिक्चर निकालनी होती है और उस व्हाट्सएप नंबर पर भेजनी होती है। इस तरह से क्या होता है कि आप लोगों की सीट्स जो है वो कंफर्म हो जाती है, ठीक है। अगर आप लोग फॉर एग्जांपल गिवन टाइम में फ़ी सबमिट नहीं करते तो आपकी सीट ज़ाया हो जाती है और वो सीट किसी और स्टूडेंट को दी जाती है, ठीक है। तो आप लोगों ने क्या करना है कि जो टाइम KMU आपको दे, आप लोगों ने उसी के अंदर अंदर अपनी फ़ी सबमिट करनी है और उसको जो है वो, वो उनको व्हाट्सएप करना है या उनको बाय हैंड जाकर देनी है, तब जाकर आप लोगों की सीट कंफर्म होती है। ये था आप लोगों के पास प्रोसेस के रिज़ल्ट के बाद आप लोगों ने किस तरह से अप्लाई करना है, आ, ये सारा प्रोसेस कैसे होगा, ये सारी चीज़ें चलो जब वक्त के साथ साथ आएंगी, जिस तरह फॉर्म फिलिंग आ गया तो वो इंशाल्लाह हम लोग डिटेल में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। अभी जस्ट आप लोगों को एक ओवर रिव्यू देना था क्योंकि स्टूडेंट्स इस चीज़ में के बारे में कंफ्यूज हैं कि यार रिज़ल्ट आ गया उसके बाद क्या होगा। तो यार ये सारा प्रोसेस होता है और आ, इस तरह आप लोग KMU में अप्लाई करते हो। कोई क्वेश्चन कोई क्वेरीज है तो आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ भी सकते हो, ठीक है। और डिटेल चीज़ें वो फिर वक्त के साथ साथ जब ये चीज़ें आएंगी तो वो तब हम आप लोगों को बताते जाएंगे। स्टूडेंट्स का स्कॉलरशिप के बारे में भी काफ़ी क्वेश्चन होता है, तो यार स्कॉलरशिप जिस वक्त आपका Admission हो जाता है उसके बाद मिलती है, ठीक है। फर्स्ट सेमेस्टर की फ़ी आप लोगों को सबमिट करनी पड़ती है, ठीक है। बाकी फिर उसके बाद <clears throat> जो भी प्रोसेस होता है वो मैं इंशाल्लाह आप लोगों को एक कंप्लीट वीडियो में फुल डिटेल के साथ बताऊँगा। Thank you.